बच्चों ये पॉइंट समझ में आ गया? सिंपल सी बात है, यदि पॉइंट सेम साइड लाई कर रहे हैं विथ रिस्पेक्ट टू लाइन तो सेम साइन आएगा। पॉइंट को हम सेटिस्फाई करा देंगे लाइन में तो सेम साइन आएगा। यदि पॉइंट अपोजिट साइड लाई कर रहे हैं तो अपोजिट साइन आएगा। क्वेश्चन लिखिए, if the point alpha comma alpha square lies between the line x plus y minus two equal to zero and four x plus four y minus three equal to zero, then find the range of alpha.
तो जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आता है पोजीशन से रिलेटेड तो हमेशा सबसे पहले ध्यान रखो आपको एक रफ डायग्राम लाइन का बना लेना है, अप्रोक्सीमेट डायग्राम। तो जैसे ये लाइन है तो इस लाइन को ड्रॉ करना है तो एक्स एक्स एक्सिस में कहाँ कट करेगी, वाई एक्सिस में कहाँ कट करेगी वो निकाल लो। तो वाई ज़ीरो पुट करोगे तो एक्स आ गया टू, एक्स ज़ीरो पुट करोगे तो वाई आ गया टू। इसी तरह से दूसरी लाइन बनाना है तो ये एक्स और वाई, वाई को ज़ीरो पुट करो तो एक्स आ गया थ्री बाई फोर, एक्स को ज़ीरो पुट करो तो वाई आ गया थ्री बाई फोर। तो इससे एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट आ जाएँगे लाइन की। तो ये थ्री बाई फोर, ये थ्री बाई फोर बना लो तो ऐसे लाइन कुछ बन जाएगी। ठीक है, इसी तरह से इस तरह से बना लो तो ये टू और ये टू बन जाएगी। तो ये दोनों लाइन बन गई। ये लाइन है x plus y minus two equal to zero, ये लाइन है four x plus four y minus three equal to zero. आया बेटा समझ में कि नहीं आया? पॉइंट जो है वो इनके बीच में कहीं है, मतलब यहाँ पर है अल्फा कॉमा अल्फा स्क्वायर, तो वो हमें कंडीशन बतानी है। अब हम इसको कैसे यूज करें, इस चीज़ का हम कैसे यूज करें? आया बेटा यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया? यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया? तो इसमें बेटा एक ही पॉइंट में गिवन है, दूसरा पॉइंट आप अपने से सबसे आसान तरीका होता है ऑरिजिन एज्यूम कर लो। ऑरिजिन एक ही, देखो हमें दो पॉइंट मालूम हो ना तभी हम ये वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई कर सकते हैं। तो हमको एक ही पॉइंट इसमें है अल्फा कॉमा अल्फा स्क्वायर, दूसरा पॉइंट आप सबसे आसान तरीका है वो ऑरिजिन एज्यूम कर लो। तो ऑरिजिन और इसको पॉइंट को देखते हैं, इस लाइन के रिस्पेक्ट में क्या है, अपोजिट साइन है कि नहीं है? Zero zero and alpha comma alpha square lies opposite with respect to line four x plus four y minus three equal to zero. तो इसमें ऑरिजिन सेटिस्फाई कराएँगे तो साइन कैसा आ रहा है, निगेटिव आ रहा है। इसका मतलब अल्फा अल्फा स्क्वायर सेटिस्फाई कराएँगे तो साइन कैसा आएगा, पॉजिटिव आना चाहिए।
अब इसके फैक्टर करिए जरा क्या आ रहा है। Four alpha square plus six alpha minus two alpha minus three greater than zero. तो ये आ रहा है two alpha plus three into two alpha minus one greater than zero. तो वेवी कर्व बना लेते हैं, प्लस माइनस प्लस, ठीक है। इससे एक फर्स्ट इक्वेशन आ गई। अच्छा, अब दूसरा वाला देखिए, origin and alpha comma alpha square lies on the same side with respect to line, with respect to line x plus y minus two equal to zero. तो इसमें जीरो जीरो सेटिस्फाई कराएँगे तो क्या आ रहा है, निगेटिव साइन आ रहा है, इसका मतलब अल्फा अल्फा स्क्वायर सेटिस्फाई कराने से भी निगेटिव आएगा, सेम साइन का आएगा। तो इसके फैक्टर हो जाएँगे अल्फा प्लस टू और अल्फा माइनस वन। तो वेवी कर्व बनाएँगे तो आ जाएगा minus two one plus minus plus, ये होगी सेकेंड इक्वेशन। अब हमें दोनों का इंटरसेक्शन लेना है, तो दोनों को सेम नंबर लाइन पे बनाइए, minus two minus three by two one by two ये वन। तो फर्स्ट में हमें चाहिए क्या, पॉजिटिव चाहिए, तो पॉजिटिव कहाँ पर होगा, देखिए पॉजिटिव होगा माइनस थ्री बाई टू से कम या फिर वन बाई टू से ज़्यादा होना चाहिए। सेकेंड में निगेटिव चाहिए तो ये वैल्यू क्या आएगी, माइनस टू से वन। तो क्या आ रही कॉमन वैल्यूज, तो आंसर आ रहा है माइनस टू से minus three by two union one by two से वन, ये आंसर हो गया। आया बेटा समझ में?
बच्चों लिख लिया? अब बेटा इसका हम दूसरा मेथड भी देख लेते हैं। जो पॉइंट है अल्फ़ा कॉमा अल्फ़ा स्क्वायर है, ये x कॉमा वाई है, तो देखिए x है अल्फ़ा और y है अल्फ़ा स्क्वायर, तो बेसिकली ये this point lies on this curve. Alpha comma alpha square कहाँ पे लाई कर रहा है? Y equal to x square पे लाई करता है। अब देखो बेटा, इनका हम अप्रोक्सीमेट डायग्राम बनाएँ तो ऐसा कुछ बनता है, ठीक है। ये लाइन तो हो गई, और कर्व क्या होता है जो हमने अभी पढ़ा है, y equal to x square ऐसे बनता है कि नहीं बनता है इस तरह से? Y equal to x square का ग्राफ याद है, मैंने क्वाड्रेटिक में मैंने बताया था। अब हमें क्या देखो, ये इंटरसेक्शन पॉइंट है, तो हमें ये इंटरसेक्शन पॉइंट निकालने हैं सबसे पहले तो। तो इंटरसेक्शन पॉइंट निकालिए जरा, four x plus four y minus three equal to zero, तो इससे आ जाएगा पी पॉइंट और क्यू पॉइंट आ जाएगा।
तो जरा सॉल्व करते हैं इसको, इसका और इसका इंटरसेक्शन पॉइंट निकालते हैं। Y equal to x square और four x plus four y minus three equal to zero, इसको सॉल्व करते हैं। इससे क्या होगा, Q और R पॉइंट आ जाएँगे। मुझे x चाहिए, ध्यान रखो x क्यों चाहिए, क्योंकि मुझे अल्फा निकालना है, तो अल्फा क्या है, अल्फा देखो यहाँ पे x की वैल्यू है, तो मुझे x कोऑर्डिनेट चाहिए, y कोऑर्डिनेट की कोई ज़रूरत नहीं है, x कोऑर्डिनेट की ज़रूरत है। तो four x square plus four x minus three equal to zero, factor कर लीजिए, कर लोगे ना फैक्टर, तो x आ रहा है माइनस थ्री बाई टू होगा या फिर वन बाई टू होगा। दैट इज इसके करस्पॉन्डिंग जो आ रहा है x आ रहा है वो आ रहा है कितना, माइनस थ्री बाई टू आ रहा है, इसके करस्पॉन्डिंग आ रहा है वन बाई टू। ये समझ में आ गया कि नहीं आया? हमने y equal to x square और four x plus four y minus three equal to zero दोनों को सॉल्व किया तो Q और R intersection point Q और R आ गए। सेम चीज हमें करना है, solve y equal to x square and x plus y minus two equal to zero. तो x plus x square minus two equal to zero, तो सिंपल सी क्वाड्रेटिक है, एक रूट वन एक माइनस टू आ रहा है, तो इसके करस्पॉन्डिंग ये आ गया, ये आ गया वन और इसके करस्पॉन्डिंग आ गया ये माइनस टू। अब हमें चाहिए क्या है, हमको चाहिए जो अल्फा कॉमा अल्फा स्क्वायर है वो बिटवीन दी लाइन होना चाहिए, मतलब ये ग्राफ का कौन सा पोर्शन होना चाहिए जो दोनों लाइन के बीच में है, ये वाला दोनों पोर्शन होना चाहिए। तो इसके करस्पॉन्डिंग हमें अल्फा निकालना है, तो अल्फा क्या है, एक्स की वैल्यू, तो करस्पॉन्डिंग एक्स की वैल्यू कितनी दिख रही है आपको, आपको एक्स की वैल्यू करस्पॉन्डिंग क्या दिख रही है, माइनस टू से माइनस थ्री बाई टू और हाफ से लेकर वन दिख रही है। पी, पी और क्यू पर एक्स कोऑर्डिनेट कितना है, पी पर एक्स कोऑर्डिनेट है माइनस टू और क्यू पर एक्स कोऑर्डिनेट है माइनस थ्री बाई टू, ठीक है। आर पर एक्स, एक्स कोऑर्डिनेट है हाफ, एस पर है वन, तो वैल्यू क्या आ रही है माइनस टू से minus three by two union one by two से वन। तो आप इस तरह से भी सॉल्व कर सकते हैं। इसमें सिंपल आपको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है और कुछ नहीं करना है, इनइक्वालिटी सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है।
Basically answer होगा पी पी पॉइंट पर जो एक्स कोऑर्डिनेट है से लेकर क्यू को क्यू पॉइंट पर जो एक्स कोऑर्डिनेट है। ग्राफ का पोर्शन होना चाहिए जो बिटवीन दी लाइन है। तो पी क्यू पोर्शन हो गया और आर एस पोर्शन हो गया। हमें अल्फ़ा निकालना है, अल्फ़ा क्या एक्स है। तो basically we have to find, we have to write the values of x, x coordinate. Next problem लिखिए बेटा। If the point alpha comma alpha square lies between the line y equal to 2x and y is equal to 3x in first quadrant, then find the range of alpha. If the point alpha comma alpha square lies between the line y equal to 2x and y equal to 3x in first quadrant, then find the range of alpha. अब इसको बनाते हैं बेटा। Y equal to two x line कैसे बनेगी? तो ऑरिजिन से लाइन पास हो रही ना, ऑरिजिन से लाइन पास हो रही है और स्लोप टू है। इसी तरह से इस दूसरी लाइन की स्लोप है y equal to three x, तो इसकी स्लोप, एक की स्लोप टू है, एक की स्लोप थ्री है और दोनों लाइन ऑरिजिन से पास हो रही है। तो ऐसे लाइन बनेगी कुछ। और जो पॉइंट होना चाहिए वो पॉइंट है अल्फा कॉमा अल्फा स्क्वायर, वो ही यहाँ पर है। जो पॉइंट पी है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है बिटवीन दीज टू लाइन। तो क्या करें बता सकते हो, सोच सकते हो, बताओ। इसको देखो ऑरिजिन से रिलेट नहीं कर सकते हैं because already line already passes through the origin, तो हम ऑरिजिन को रिलेट नहीं कर पाएँगे कि ऑरिजिन पॉजिटिव हो निगेटिव हो। तो ऐसे क्वेश्चन में हमें ध्यान रखना है, इसको क्या करना है, इसको हम क्या करते हैं ऑरिजिन से ही ज्वाइन कर देते हैं। तो ऑरिजिन से ज्वाइन करोगे तो ये लाइन जो बनेगी ओपी, वो OP line between these two line होगी कि नहीं होगी? मतलब ओपी लाइन की जो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन होगा वो दोनों लाइन के बीच में रहेगी कि नहीं रहेगी? तो बेसिकली जो ओपी लाइन की स्लोप है वो टू और थ्री के बीच में होगी कि नहीं होगी? स्लोप ऑफ ओपी टू और थ्री के बीच में होगी कि नहीं होगी, पहले तो ये बताइए मुझे। तो स्लोप ऑफ ओपी कितनी होगी? Alpha square minus zero upon alpha minus zero, that is आ गया अल्फा आ गया टू एंड थ्री। देखो कितने आ, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, ध्यान रखिए, रिपीट होता रहता है, सिंपल सा क्वेश्चन।
स्लोप है ना बेटा, ये जो ओपी लाइन है वो दोनों लाइन के बीच में है, तो कोई भी दो लाइन के बीच में है तो इनकी जो इसकी स्लोप होगी बीच वाले वो इन दोनों के बीच में ही तो होगी ना। अरे जब एंगल बीच में है तो एंगल टेन अल्फा, यदि जो थीटा है वो अल्फा और बीटा के बीच में है तो टेन थीटा टेन अल्फा और टेन बीटा के बीच में होगा। मतलब स्लोप जो होगी वो दोनों लाइन की स्लोप के बीच में होगी कि नहीं होगी? ओपी लाइन का एंगल ऑफ इंक्लिनेशन दोनों लाइन के बीच में होगा कि नहीं होगा? उसमें टेन ले लेंगे तो ओपी लाइन की स्लोप दोनों लाइन के बीच में आएगी कि नहीं आएगी? ठीक है, इस लाइन की स्लोप है टू, इस लाइन की स्लोप है थ्री, तो जो ओपी लाइन की स्लोप होगी वो टू और थ्री के बीच में होगी। लिख लिया बच्चों?
लिखिए बेटा नेक्स्ट प्रॉब्लम। लिखिए बेटा, triangle ABC is formed by the lines 2x minus 3y minus 6 equal to 0, 3x minus y plus 3 equal to 0 and 3x plus 4y minus 12 equal to 0. If the points P alpha comma 0 and Q 0 comma beta lies on or inside the triangle, then find the range of alpha and beta.
प्रॉब्लम लिख ली बेटा। तो सबसे पहले तो तीनों लाइन में हमें अप्रोक्सीमेट डायग्राम बनाना है तीनों लाइन का, तो एक्स और वाई इंटरसेप्ट निकालिए तीनों लाइन का। फर्स्ट लाइन का क्या होगा, ये लाइन है फर्स्ट लाइन, y को जीरो पुट करो तो टू एक्स आएगा सिक्स, दैट इज एक्स हो गया थ्री, और x को जीरो पुट करोगे तो y आ रहा है माइनस टू। सेकेंड में y को जीरो पुट करो तो थ्री एक्स आ गया minus three, that is x होगा माइनस वन। एक्स को जीरो पुट करोगे सेकेंड लाइन में तो y आ जा रहा है थ्री। इसी तरह से थर्ड लाइन में y को जीरो पुट करो तो एक्स फोर, एक्स को जीरो पुट करो तो वाई थ्री। अब इनको बनाइए डायग्राम। थ्री कॉमा जीरो, ये थ्री हो गया, और zero comma minus two, sorry three comma zero यहाँ पर और जीरो कॉमा माइनस टू यहाँ पर।
ये है थ्री कॉमा ज़ीरो और ये है ज़ीरो कॉमा माइनस टू, ठीक है। ये फर्स्ट लाइन है। सेकंड, सेकंड में क्या है, माइनस वन कॉमा ज़ीरो यहाँ पर होगा कहीं, एंड ज़ीरो कॉमा थ्री ये हो गया। इसको ज्वाइन कर लीजिए तो ये बनेगी कुछ, ठीक है। तीसरा फोर कॉमा ज़ीरो यहाँ कहीं होगा और ज़ीरो कॉमा थ्री ये, तो इसको ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। ये आ गया समझ में कि नहीं आ गया? ट्रायंगल ऐसा कुछ बनेगा। अब हमें कौन सा पोर्शन चाहिए, Zero comma alpha. Zero comma alpha कहाँ दिख रहा है आपको? सॉरी अल्फा कॉमा ज़ीरो, तो अल्फा कॉमा ज़ीरो कहाँ पर होगा? Lies on x axis, y zero है ना, तो अल्फा की रेंज मतलब यहाँ पर होना चाहिए ना पॉइंट, ये वाला पोर्शन में, यहाँ से लेकर यहाँ तक होगा कि नहीं होगा? तो इसका मतलब अल्फा की रेंज क्या होगी, माइनस वन से लेकर थ्री, ठीक है। इसी तरह से जो क्यू है वो है जीरो कॉमा बीटा, मतलब वाई एक्सिस में होगा, लाइज ऑन वाई एक्सिस और ट्रायंगल के अंदर होना चाहिए, तो ध्यान रखो ट्रायंगल के अंदर हो और वाई एक्सिस में हो, तो ये कौन सा पोर्शन होगा, ये वाला पोर्शन। तो इसमें क्या आ रहा है, तो बीटा आ रहा है इसमें माइनस टू से लेकर थ्री, ये पॉइंट है ना जीरो कॉमा थ्री है, तो बीटा आ गया अल्फा आ गया, यही तो हमें चाहिए।
हम्म। हाँ जी दवाई।
हाँ बच्चों लिख लिया? नेक्स्ट हेडिंग लिखिए बेटा, family of lines. Family of lines, family of lines क्या किसे कहते हैं? All lines passing through, passing through same point, या all line concurrent at, concurrent at किसी पॉइंट से पास होने वाली लाइंस जो होती हैं, किसी पर्टिकुलर पॉइंट से पास होने वाली लाइन तो बहुत सारी होंगी। All these lines are called con family of lines. और जो ये पॉइंट होता है, ये इस पॉइंट को कहते हैं फिक्स्ड पॉइंट। कॉमन पॉइंट है ना सबका, इसे कहते हैं फिक्स्ड पॉइंट।
तो क्या होता है बेटा, if L one equal to, लिखिए equation of a line passing through the intersection of two lines L1 equal to 0 and L2 equal to 0 is given by L1 plus lambda L2 equal to 0। मतलब यदि आपको दो लाइन की इक्वेशन मालूम है तो आप उन दोनों के इंटरसेक्शन से पास होने वाली किसी भी लाइन की इक्वेशन को आप इस तरह से लिख सकते हैं। आपको दो लाइन की इक्वेशन मालूम है, L1 equal to zero है और ये L2 equal to zero है, तो इस पॉइंट से पास होने वाली हम किसी भी लाइन की इक्वेशन को लिख सकते हैं L1 plus lambda L2 equal to zero, where lambda is a unknown. उसके निकालने के लिए हमको कंडीशन गिवन होगी क्वेश्चन में। आया बेटा समझ में कि नहीं आया? तो दो लाइन की इक्वेशन से आप तीसरी लाइन इक्वेशन लिख सकते हैं। You can write equation of any third line in terms of given two line.
Through. Find the equation of the line passing through the point of intersection of lines 3x minus 4y plus 6 equal to 0 and x plus y plus 2 equal to 0. First part है and also passes through 1 comma 2. तो इन दोनों के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से क्वेश्चन में लिखा देखिए passing through the point of intersection of the line, तो तुरंत आपको तुरंत याद आना चाहिए कि आप डायरेक्टली फैमिली ऑफ लाइन से इसको लिख सकते हैं। This is lambda times x plus y plus two equal L one plus lambda L two equal to zero. ठीक है, अब इस ये लाइन कहाँ से वन कॉमा टू से पास हो रही है, तो वन कॉमा टू सेटिस्फाई करा देंगे तो लैम्डा आ जाएगा। तो x की वैल्यू वन और y की वैल्यू टू पुट कर दो, तो हो जाएगा three minus eight plus six plus lambda times one plus two plus two equal to zero. Five lambda कितना आ गया, माइनस वन, तो लैम्डा कितना आ गया, माइनस वन बाई फाइव। ठीक है, अब ये माइनस वन बाई फाइव वापस से इसमें पुट कर दो तो इक्वेशन ऑफ लाइन आ जाएगी। तो fifteen x minus twenty y plus thirty minus x minus y minus two equal to zero, that is fourteen x minus twenty one y plus twenty eight equal to zero, तो सेवन से कट हो जाएगा, ये हमारा आंसर हो गया। तो इससे आ जाएगा two x minus three y plus four equal to zero.
आगे बेटा समझ में? तो आपको सॉल्व करके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालने की जरूरत नहीं है। आप लाइन की इक्वेशन हमको गिवन है तो उसके टर्म में ही तीसरी लाइन की इक्वेशन आप लिख सकते हैं। आया कि नहीं आया समझ में? आपको दो लाइन की इक्वेशन गिवन है तो आप इन दोनों लाइन के इक्वेशन के टर्म में तीसरी लाइन की इक्वेशन लिख सकते हैं, which is passing through the point of intersection of these two lines. तो दो लाइन के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास होने वाली लाइन की इक्वेशन कैसे लिख सकते हैं? L one plus lambda L two equal to zero. अब लैम्डा कैसे आएगा? तो जैसे देखिए इस फर्स्ट पॉइंट में क्या लिखा है, एक्स्ट्रा कंडीशन क्या है ना, वन कॉमा टू से पास हो रही है, तो वन कॉमा टू सेटिस्फाई करा दो तो लैम्डा आ जाएगा। एल वन मतलब first line, L one equal to zero का मतलब फर्स्ट लाइन की फर्स्ट लाइन है एल वन, एल टू मतलब सेकंड लाइन, तो फर्स्ट लाइन और सेकंड लाइन के टर्म में थर्ड लाइन को लिख सकते हो L one plus lambda L two equal to zero. Line की इक्वेशन में कभी जीरो तो जीरो के बराबर ही तो होती है ना, L one equal to zero. जैसे कहा जाए ये लाइन की इक्वेशन है तो ये लाइन की इक्वेशन इक्वल टू जीरो है कि नहीं है? तो जो लेफ्ट हैंड साइड में लिखा है वो है एल वन।
ऊपर के दरवाजे लगे हैं। वैसे तो हम लगा के नहीं आए थे, जब तुमने से पूछ लिया बाद में गए थे कि लगा के आए थे, नहीं थे। बैठी हुई पर चप्पल लगी।
लिखिए बेटा last question, it is at a distance root two from origin, it is at a distance root two from origin. तो हमने लाइन की इक्वेशन क्या लिखी है, three x minus four y plus six equal to plus six plus lambda times x plus y plus two. तो प्रॉपरली लिखते हैं तो आ जाएगा three plus lambda into x plus lambda minus four into y plus six plus two lambda equal to zero. अब इसकी कहाँ से डिस्टेंस निकालनी है, ओरिजिन से डिस्टेंस। तो ओरिजिन से डिस्टेंस है रूट टू, तो ओरिजिन से डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, इसमें ओरिजिन सेटिस्फाई करा दो, Divide by under root of A square plus B square. ये किसके बराबर है? रूट टू के बराबर है। ठीक है, तो कितना आ रहा है? सिक्स प्लस टू लैम्डा का स्क्वायर कर देते दोनों तरफ। ये देखो ये वाला टर्म तो जीरो ही हो गया ना, फर्स्ट टू टर्म तो जीरो हो गए। पहले इसको लिख लेते हैं एक स्टेप। तो आ रहा है six plus two lambda upon under root of three plus lambda का whole square plus lambda minus four का whole square, this is equal to root two. Square कर दीजिए तो कितना आ रहा है? ये आ रहा है six thirty six plus four lambda square plus twenty four lambda is equal to two times. इसको ओपन कर दीजिए तो nine plus lambda square plus six lambda plus lambda square plus sixteen minus eight lambda. तो कैंसिल होगा तो कितना आ रहा है? ये आ रहा है eighteen plus two lambda square plus twelve lambda is equal to nine plus sixteen that is twenty five हो गया, plus two lambda square minus two lambda. तो ये तो कैंसिल आउट हो रहा है, ये आ गया कितना? Fourteen lambda is equal to seven, that is lambda आ गया वन बाई टू। ठीक है, अब ये वन बाई टू आप किसमें पुट कर दीजिए? फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दीजिए, आपका आंसर आ गया। तो आ जाएगा six x minus eight y plus twelve x plus y plus two equal to zero, that is seven x minus seven y plus fourteen equal to zero, that is x minus y plus two equal to zero. ये लाइन की इक्वेशन आ गई। ठीक है बेटा, तो इस तरह से आप यदि आपको क्वेश्चन में गिवन है कि दो लाइन से पास होने वाली तीसरी लाइन की इक्वेशन आप निकालिए, तो आप इस मेथड से आप निकाल सकते हैं। होमवर्क है बेटा, स्ट्रेट लाइन में देखिए जो जो भी आपने पढ़ लिया है वो सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए। मैं मॉड्यूल मंगवाता हूँ, मॉड्यूल मेरे पास अवेलेबल नहीं है तो मैं क्वेश्चन मार्क नहीं करा पाऊँगा। आप अपने से देख लीजिए कि आपको, आपने जो जो पढ़ लिया है, पैरामेट्रिक फॉर्म पढ़ लिया है, डिस्टेंस परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फॉर्मूला पढ़ लिया है, ये जो भी इन टेक्स्ट में क्वेश्चन है आप ट्राई करिए। सेवेंटी परसेंट लाइन कंप्लीट हो चुका है तो आप काफ़ी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं।
ठीक है बेटा, इसको लिख लो। आज की आज की क्लास में बस यहीं तक, रिमेनिंग हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में।